Every confession is an admission but every admission is not a confession. हम में से ज़्यादातर लोग इस लाइन में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि जब हर Confession एक Admission होता है तो हर एक Admission एक Confession क्यों नहीं हो सकता। आज के इस वीडियो में हम आपके इस कंफ्यूजन को दूर करके चार पॉइंट्स के द्वारा इन दोनों के मध्य ही Admission और Confession के बीच में जो भी डिफरेंस है इनको क्लियर करने वाले हैं। तो बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आराम से प्रारंभ करते हैं। इन दोनों के ही बीच में सबसे पहला डिफरेंस इनकी मीनिंग का होता है, जहां पे Admission का मतलब किसी भी व्यक्ति द्वारा जो कि पार्टी हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, एक प्रोसीडिंग के दौरान वो फॉर्मल स्टेटमेंट होता है जो किसी पर्टिकुलर फैक्ट से रिलेटेड होता है। जबकि Confession का मतलब एक एक्यूज्ड व्यक्ति द्वारा किए गए वो एडमिशन्स होते हैं जो कि उसके कमिटमेंट ऑफ क्राइम से रिलेटेड होते हैं, उसके गिल्ट फीलिंग से कि हाँ भैया ये अपराध मैंने किया है, उससे रिलेटेड होते हैं। इन दोनों के बीच दूसरा डिफरेंस उस व्यक्ति का है जिसके द्वारा ही किए जाते हैं, यानी कि जो Admission होते हैं वो किसी भी व्यक्ति द्वारा जो कि उस केस से जुड़े हुए होते हैं वो किए जाते हैं। वो पार्टीज के द्वारा भी किए जा सकते हैं, एजेंट के द्वारा भी, लीगल रिप्रेजेंटेटिव द्वारा भी, रेफरी द्वारा भी, या किसी अदर पर्सन द्वारा जो कि पेक्यूनरी इंटरेस्ट रखता है उस सब्जेक्ट मैटर में, उसके द्वारा किए जा सकते हैं एडमिशंस। जबकि Confession हमेशा एक एक्यूज्ड व्यक्ति द्वारा ही किए जा सकते हैं। एक Confession कभी भी अदर देना एक्यूज्ड व्यक्ति नहीं कर सकता। तीसरे पॉइंट के अंतर्गत इनके बीच में डिफरेंस केसेस का है, जहां पे एक Admission सिविल केसेस और क्रिमिनल केसेस दोनों में ही किया जा सकते हैं, जबकि Confession हमेशा एक क्रिमिनल केस में ही किया जा सकता है। और इन दोनों के बीच ही चौथा डिफरेंस इनके नेचर का है। That means कि जो एक Admission होते हैं उनका नेचर सेल्फ सर्विंग भी हो सकता है और सेल्फ हार्मिंग भी हो सकता है, यानी कि जो Admission है वो एक व्यक्ति द्वारा खुद के इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए भी हो सकते हैं और अपने इंटरेस्ट को खराब करने के लिए, उनको नुकसान पहुंचाने के लिए भी हो सकते हैं। जबकि एक Confession जो भी व्यक्ति कर रहा है, जो एक्यूज्ड व्यक्ति होता है, ये हमेशा सेल्फ हार्मिंग नेचर की होते हैं। That means कि जो व्यक्ति इसमें Confession कर रहा होता है उसको हमेशा Confession करने से नुकसान ही होता है। तो ये थे Indian Evidence Act के अंतर्गत दिए गए Admission और Confession के बीच में डिफरेंस का एक बहुत ही छोटा वीडियो। I hope आपको ये सारे ही पॉइंट्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बाकी के लॉ से रिलेटेड वीडियोस, पॉइंट्स और टॉपिक्स के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।